नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो हमारे एक व्यूअर हैं, उन्होंने हमें कमेंट किया था कि सर हम पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं, ना ही फ़ोनपे से कर पा रहे हैं, ना गूगल पे, ना पेटीएम, यानी किसी भी यूपीआई वॉलेट से हम पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं। जब भी हम पैसा ट्रांसफ़र करते हैं हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाता है, लेकिन कुछ समय बाद हमारा रिफ़ंड आ जाता है, लेकिन पैसा बैंक में क्रेडिट नहीं होता है जिस बैंक में हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। तो मैंने बैंक के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया बड़ौदा यूपी Gramin Bank. तो देखिए, एक वीडियो इस पर मैंने पहले भी बना रखा है। तो देखिए, मैं आपको बता दूं, बैंकों को दो कैटेगरी में रखा गया है। एक होती है CBS bank और एक होती है नॉन CBS Bank. तो ऐसे ही पैसा जब हम ट्रांसफ़र करते हैं तो पैसा ट्रांसफ़र करने के तीन मोड होते हैं। एक होता है आईएमपीएस, एक होता है आरटीजीएस और एक होता है NEFT. तो देखिए, जितनी CBS bank होती हैं उन CBS bank में आप किसी भी मोड से पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, चाहे आईएमपीएस से करिए, चाहे NEFT से करिए, चाहे आरटीजीएस करिए। तो जितने हमारे फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, जितने भी वॉलेट हैं यूपीआई वॉलेट, वो सारे यूपीआई वॉलेट हमारे जो हैं आईएमपीएस मोड से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं। लेकिन जो हमारी नॉन CBS Bank होती हैं, जिनमें ज़्यादातर ग्रामीण बैंक हैं, वो आईएमपीएस मोड से पैसा एक्सेप्ट नहीं करती हैं। उनमें पैसा अगर आपको ट्रांसफ़र करना है ग्रामीण बैंकों में तो आप दो मोड से कर सकते हैं, या तो आरटीजीएस करिए आप, या फिर NEFT करिए। आईएमपीएस से उन बैंकों में पैसा ट्रांसफ़र नहीं होगा और जितने भी यूपीआई वॉलेट हैं वो सारे यूपीआई वॉलेट आईएमपीएस मोड से ट्रांसफ़र करते हैं। तो NEFT करने के लिए आपको नेट बैंकिंग यूज़ करनी पड़ेगी। आप नेट बैंकिंग के थ्रू ही NEFT कर सकते हैं और NEFT के थ्रू ही ग्रामीण बैंकों में पैसा ट्रांसफ़र होता है। अगर आप आईएमपीएस के थ्रू यानी किसी भी यूपीआई वॉलेट से पैसा ट्रांसफ़र करने की कोशिश करोगे तो आपका पैसा कट जाएगा, लेकिन वहाँ पर पैसा ट्रांसफ़र नहीं होगा। तो और कुछ भाई हमारे कमेंट करते हैं कि हमने तो NEFT भी किया था फिर भी पैसा नहीं पहुंचा है। तो मैं आपको बता दूं, जब भी आप NEFT करोगे तो NEFT का जो पैसा है वो तुरंत अकाउंट में क्रेडिट नहीं होगा। जिस तरह हम आईएमपीएस से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं कि हमारे अकाउंट से कटा, तुरंत ही जिस अकाउंट में हमने ट्रांसफ़र किया तुरंत उस अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। लेकिन NEFT में ऐसा नहीं होता है। जब भी हम NEFT करते हैं किसी भी अकाउंट में तो हमारे जैसे NEFT कर रहे हैं हम बारह बजे तो हमारे अकाउंट से तो तुरंत ही कट जाएगा बारह बजे ही, लेकिन जिस अकाउंट में हमने NEFT किया है उस अकाउंट में तीन से पाँच घंटे में पैसा जो है अपडेट होगा। तो आपको कम से कम तीन घंटे से पाँच घंटे तक वेट करना है। NEFT का पैसा तीन घंटे से पाँच घंटे के बीच में ही अपडेट होता है। तो इस तरह आप किसी भी Gramin Bank में जो है पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ NEFT मोड ही यूज़ करना है और इसके ज़रिए आप किसी भी Gramin Bank में पैसा जो है आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहे। फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।